हम सब के घरों में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे organization में काम आ सकती हैं और हमें इस चीज़ का बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता है और वो एक पेपर ऑफ पीस की तरह से साइड पे रखी हुई होती है। अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel. अक्सर कुछ चीज़ें यूज़ करने के बाद हम उन्हें वेस्ट कर देते हैं। अगर थोड़ा सा दिमाग और अकल लड़ाकर हम उन चीज़ों को रीयूज़ कर लें, रिसाइकिल कर लें, तो वो हमारे किचन और घर के organization में बहुत ज़्यादा काम आ सकते हैं और बेतरतीब चीज़ों को ढूंढने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये मेरे थे कुछ किचन के नैपकिन्स और एप्रन वगैरह, तो इन्हें मैं किस तरह से ऑर्गेनाइज़ करूँगी, तो बस मैं आपको इसको ऑर्गेनाइज़ करने का बहुत ही ईजी सा हैक बताती हूँ। इस तरह के बैग्स तो हर घर में आते ही होंगे, तो बस हैंडल को इनके इस तरह से हम कट कर लेंगे और फिर इसको जितना साइज़ आपको चाहिए हो हम फोल्ड कर लेंगे। और ना तो इन बैग्स को हमें फेंकने का दिल चाहता है और ना ही ये यूज़ होते हैं। तो बस जितना भी साइज़ का आपको चाहिए हो, छोटा या बड़ा, तो बस आप उतनी ही इसकी डेप्थ रख लें और उसको फ़ोल्ड कर दें। और फ़ोल्ड करने से ये होगा कि इसमें थोड़ी सी हार्डनेस आ जाएगी और एकदम से टर्न नहीं करेगा। अच्छा, मेरा ये जो बैग था इसमें थोड़ी सी हार्डनेस थी नीचे की तरफ से, तो मैंने इसमें कुछ भी यूज़ नहीं किया है। अगर आप चाहें तो कोई भी कार्ड शीट वगैरह इसमें लगा सकते हैं ताकि थोड़ी सी इसमें एक स्टेबल रहने के लिए एक पावर आ जाएगी। तो देखें हमारा बहुत ही ज़बरदस्त सा एक ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया है। और ये तमाम नैपकिन और एप्रन्स वगैरह मैं इसमें रख दूँगी ताकि मुझे फ़ौरन ही कोई भी चीज़ बआसानी मिल सके। और मैं ड्रॉर में इस तरह से इसको सेट कर दूँगी। अगर आप चाहें तो आप इसकी जगह जानमाज़ वगैरह या कोई भी आप चादरें वगैरह यूज़ करते हो तो वो भी आप इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। आलू प्याज की टोकरी जिसमें हम कभी-कभी लहसुन वगैरह भी रख देते हैं और इसके नीचे हमेशा ही थोड़ा-थोड़ा कचरा जमा होता रहता है। काफ़ी मैसी लुक देता है ये और बार-बार हमें नीचे से साफ़ भी करना पड़ता है। तो बस ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपने ले लेना है एक शॉपिंग बैग। कोई भी आपके पास बड़े साइज़ का पड़ा हुआ हो तो बस आप लोग आपने वो अच्छी तरह से इस पर फिक्स कर देना है ताकि ये कोई इधर उधर ना हो और हवा भी लगती रहे प्याज को। और फिर तमाम प्याज को आपने इसके ऊपर रख देना है और जब प्याज ख़त्म हो जाएगी तो आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं। और दूसरा ये ऑप्शन हो सकता है कि इस तरह के फ्यूजिंग के बैग्स भी आते हैं। जब हम बेकरी से कोई आइटम्स ख़रीदते हैं तो आजकल ये होता है कि प्लास्टिक के बैग्स को इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है, अवॉइड किया जाता है। तो ये भी बहुत अच्छे रह जाते हैं और इस तरह से बहुत ही ईज़िली आप अपनी प्याज और आलू को ईज़िली सेव कर सकते हैं और कोई भी मेस नहीं होगा। एक ऑप्शन और मैं आपको बताती चलूँ कि आप कोई भी न्यूज़पेपर वगैरह या फिर कोई कॉपी का पेपर वगैरह भी आप लगा सकते हैं। अगर आप प्लास्टिक बैग नहीं लगाना चाहते हैं तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं।
तो बस जो भी आपको इजी लगे आप इसमें यूज़ कर लें और जब आपके ये आलू प्याज वगैरह ख़त्म हो जाए तो आप इनको रिमूव करके चेंज कर लें। देखें घर में पड़ी हुई चीज़ों से हम किस तरह से उनको दोबारा से यूज़ कर सकते हैं और वो हमारे कितने ज़्यादा काम आ सकती हैं। ड्रॉअर में जब हम इस तरह से विदाउट organization के स्पून्स वगैरह रखते हैं और सुबह सुबह जब हम नाश्ता वगैरह बना रहे होते हैं या खाना बना रहे होते हैं, जल्दी जल्दी में कोई स्पून नहीं मिल रहा होता है, कोई पीलर वगैरह नहीं मिल रहा होता है, तो बहुत टाइम लग जाता है इनको ढूँढने में। इन्हें ऑर्गेनाइज करने का ज़ीरो कॉस्ट वे मैं आपको बताती हूँ कि इस तरह के कंटेनर्स तो सबके घरों में आते ही हैं, तो बस आप इन्हें इस तरह से रिसाइकिल कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं। I think सबके घरों में ही फूड स्टोरेज बॉक्स तो होते ही हैं इस तरह के डिस्पोजेबल वाले, तो आप इन्हें फेंकने के बजाय इस तरह से इन्हें यूज़ कर सकते हैं कि जिस साइज़ का भी बॉक्स हो तो उसके हिसाब से आप अपने स्पून को सेट कर लें। या फिर आजकल जो फ्रोज़न चिकन में भी जो बॉक्सेस मिलते हैं तो वो भी आप बिल्कुल भी डिस्कार्ड मत किया करें, उन्हें भी आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर इस तरह से आपको डिस्पोजेबल बॉक्सेस को यूज़ करके दिखाया है कि हम किस तरह से उन्हें डिस्पोज किए बगैर रिसाइकिल कर सकते हैं और अपनी, अपने काम को बहुत ज़्यादा इजी बना सकते हैं। बिलीव मी, आपको इस तरह के छोटे-छोटे काम करके बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको आ, हर चीज़, बच्चों को भी इवन के हर चीज़ फ़ौरन नज़र आ जाएगी कि ये स्पून यहाँ पर है और ये फोर्क यहाँ पर है। इस तरह के ऑर्गेनाइज़र भी आजकल बहुत ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल हैं। इवन के दराज पे भी बहुत ज़्यादा लोग बाय कर रहे होते हैं और ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है और बहुत ज़्यादा आपको इजी हो जाएगा। आप हर तरह के स्पून को आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और दराज पे जो अवेलेबल है वो थोड़ा छोटे साइज़ का मिलता है, तो इंशाल्लाह मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी शेयर कर दूँगी। और व्यूअर्स, अगर आपको मेरी एफ़र्ट और मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके जाइएगा और लाइक का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। ये इस तरह की माइक्रोवेव में जो जाली आती है, मुझे इसका आज तक यूज़ समझ नहीं आया है, तो क्योंकि मेरे पास बेकिंग अवन अलग से है तो ये बिल्कुल मेरे लिए यूज़लेस होती है। तो एक तो मैं इसे इस तरह से भी कभी-कभी यूज़ कर लेती हूँ और ऊपर भी हम इसके कुछ प्लेट्स वगैरह रख सकते हैं और नीचे भी हम इसके जो हम चाहें बोल वगैरह या प्लेट्स वगैरह वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा स्टैंड की तरह से ये हमारा काम करता है। और दूसरा सेकंड यूज़ मैं इस तरह से करती हूँ कि इसके ऊपर कप्स वगैरह रख देती हूँ और नीचे ग्लासेस वगैरह रख देती हूँ, तो ये बहुत ही ईजी हो जाता है और मेरी बहुत ज़्यादा स्पेस भी सेव हो जाती है।
इस तरह के न्यूटेला के जार या फिर चॉकलेट स्प्रेड के जार तो हर घर में ही होते होंगे और मैं इन्हें कभी भी डिस्कार्ड नहीं करती हूँ। इनमें मैं अच्छी तरह से वॉश करके और स्पाइसेस रख देती हूँ और इन्हें इस तरह से मैंने लेबल किया हुआ है। तो इन केस अगर मैं किचन में ना हूँ, किसी को कोई चीज़ चाहिए हो तो वो इजीली उन्हें मिल जाती है और मुझे आवाज़ लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है उन्हें। और देखने में भी ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो बस इस तरह से हम, मैं ऑलिव्स की भी ये जार्स हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा काम की रह जाती हैं। और अब चलती हूँ मैं शॉपिंग बैग्स की तरफ। और शॉपिंग करने हम बिल्कुल भी नहीं जा रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ शॉपिंग बैग्स की जो अनलिमिटेड हमारे घरों में आ जाती है और हम उन्हें डिस्कार्ड भी नहीं करना चाहते हैं ड्यू टू पोल्यूशन। तो बस बहुत ज़्यादा जब क्वांटिटीज़ की बढ़ जाती है तो हमें बिल्कुल ढूंढना मुश्किल हो जाता है कोई भी साइज़ छोटा या बड़ा। तो उन्हें ऑर्गेनाइज़ करने का एक वे मैं आपको बताती हूँ। इस तरह के जो फ्यूजिंग के बैग्स आते हैं शूज़ वगैरह में, ये बहुत सारी चीज़ों में आजकल आ रहे हैं, उन्हें आप यहाँ पर यूटिलाइज कर सकते हैं। इसमें मैंने हल्का सा ये गत्ते को डबल करके और टेप लगाकर और इन्हें इसे अच्छी तरह से मैंने अंदर फिक्स कर दिया ताकि थोड़ा सा स्टेबल भी रहे। और बीच में मैं एक छोटा सा सर्कल कट कर लूँगी और इसमें मैं एक ही साइज़ की शॉपर्स रख दूँगी जो छोटी ट्रांसपेरेंट होती हैं, तो वो बहुत ही ईजीली हमें मिल जाएंगी। वो मुझे पता चल जाएगा मैंने इसमें ये शॉपर्स रखी हुई हैं, तो बहुत ज़्यादा मैस क्रिएट नहीं होगा और इजीली सबको मिल जाएगी। और इसी तरह से अगर आप चाहें तो एक और बैग बनाकर उसमें बड़ी शॉपर भी आप हैंग कर सकते हैं और कहीं भी आप किचन में या जहाँ भी आपको इजी लगे, जहाँ आपको यूज़ करना हो तो आप वहाँ पर ये हैंग कर लें और बहुत ही ईजी रह जाएगा ये। एंड I hope कि आपको मेरी तमाम टिप्स पसंद आई होंगी और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलती हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।